हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन मैं आज आपके सामने लेके आई हूँ। देखिए, ये आज मैं button Patti का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए, मैंने zig zag button Patti बनाई हुई है और ये बनने के बाद देखिए कितनी सुंदर लग रही है। इसे आप shawl में साइडों से आप इसको button Patti बना के इसको जोड़ सकते हैं और बच्चों की फ़्रॉक में भी ये नीचे फ्रिल का काम करेगी। बहुत ही सुंदर लगती है अगर आप इसको बनाएंगे तो। और ये बनाना बहुत आसान है। ये देखिए, ये मैंने सिर्फ button Patti अलग से बनाई है, फिर इसमें अटैच की हुई है। देखिए, मैंने इतना पार्ट बना लिया था, फिर button Patti इसमें यहाँ से जोड़ी है मैंने। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। देखिए, उसके लिए मैंने सिलाई में तीन फंदे डाले हुए हैं। ये देखिए, तीन फंदे से ये हमें बढ़ाने हैं फंदे। पहले फन पहली रो हमारी देखिए, पहली रो हम सीधी सीधी बनाएंगे। देखिए, इसको सीधा सीधा बना लेते हैं, सीधी सिलाई। तीन फंदे हमें सीधे बना लेने हैं। ये देखिए, ये सीधा बना लिया। और जो हमारी उल्टी रो है, तीनों फंदे हम उल्टे बना लेंगे। ये देखिए, उल्टे बना लेते हैं इसको। ये देखिए, उल्टे बना लिए हैं। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होगा। देखिए, जो पहला फंदा है हमें उतारना है, क्योंकि तभी हमारी ये चेन सी बननी स्टार्ट हो जाएगी। अगर हम उतारेंगे नहीं तो हमारी चेन बनेगी नहीं। तो हमें पहला फंदा हमें देखिए ऐसे उतार लेना है बिना बुने। फिर उसके बाद देखिए ये दूसरा फंदा, अब हमें यहाँ पर जाली डालनी है। धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये देखिए, और ये दो फंदे हम सीधे बना लेंगे, दो फंदे सीधे बना लेंगे लास्ट में। फिर से इसको उल्टी वाली सिलाई और सीधी वाली सिलाई में पहला फंदा हमें ऐसे ही उतार लेना है। ये देखिए, इसको भी हम ऐसे उतार लेंगे और बाकी सब उल्टा उल्टा बना लेंगे। देखिए, तीन फंदे के हमारे चार फंदे हो गए हैं। अब ये देखिए, सीधी रो में ये फंदा उतार के हमें ये देखिए ये सीधा फंदा बना लेना है।
और यहाँ पे जाली डालनी है। धागे को आगे करेंगे और यहाँ पे जाली डाल देंगे। ये सीधा बना देंगे और ये वाला फंदा भी सीधा बना देंगे। ये देखिए, तीन फंदे के पाँच फंदे हो गए और उल्टी रो में हमें देखिए ये फंदा उतार लेंगे ऐसे ही। ये आपको ध्यान रखना है कि पहला फंदा आपको दोनों उल्टा और सीधा उतारना उतारना है, तभी हमारी दोनों तरफ़ से चेन बनेगी और सुंदर लगेगा हमारा डिज़ाइन भी। ये देखिए, पाँच फंदे हो गए। अब देखिए, ये यहाँ से सीधी रो में ये फंदा उतार के फिर ये सीधा बना लेना है हमें और ये वाला जाली वाला भी सीधा बना लेंगे और फिर से हम यहाँ पे जाली डालेंगे। ये देखिए, अब उल्टी रो में ये फंदा उतार के फिर ये उल्टा उल्टा बना लेते हैं। और सीधी रो में देखिए ये फंदा उतार लेंगे और एक, दो फंदे हो गए हमारे, तीन, चार और धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और यहाँ पे जाली डाल के ये फंदा सीधा बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारी ये जाली बनेगी बनेगी, जैसे हम यहाँ पे बना रहे हैं। ये देखिए साइडों साइडों से हमारी जाली बन रही है। फिर ये वाला फंदा हम उतार लेंगे उल्टी साइड का और बाकी सब फंदे उल्टे बना लेंगे। सिर्फ़ पहला फंदा उतार के बाकी सब उल्टा बनाना है उल्टी रो में। चलिए सीधी रो में आपको दिखाती हूँ। सीधी रो में फ़र्स्ट फंदा उतार लेंगे, फिर ये सीधा बना लेंगे हम। ये देखिए चार और ये पाँच, पाँच फंदे सीधे बनाने के बाद देखिए धागे को आगे करेंगे और दो फंदे सीधे बना लेंगे। यहाँ जाली पड़ जाएगी हमारी। फिर से उल्टी रो में एक फंदा उतार के बाकी सब उल्टा। ये हमारा सीधी तरफ़ से देखिए फ़र्स्ट फंदा तो हम उतार लेंगे, बाकी ये देखिए तीन सीधे, चार, पाँच, छः, छः सीधे बनाने के बाद धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे सीधे बना लेंगे। देखिए यहाँ से हमारा फंदा एक एक जाली से बढ़ रहा है। अब उल्टी रो में फ़र्स्ट फंदा तो हम उतार लेंगे और बाकी सब उल्टा बना लेंगे।
देखिए सीधी तरफ से फर्स्ट फंदा हम उतार लेंगे और सीधा बना लेंगे। बाकी चार, पाँच, छः, ये सात, धागे को अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे ये सीधे बना लेंगे। ये देखिए अब हमें उल्टा में एक फंदा तो हमें ऐसे उतार लेना है और बाकी उल्टे बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए जब यहाँ पर आठ फंदे हो जाएं, जैसे दो, चार, छः, आठ, आठ हो जाएंगे, फिर उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए फर्स्ट फंदा तो हमें ऐसे उतार लेना है, फिर हमें उल्टे सात फंदे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए यानी कि इसको मिलाकर हमारे सात फंदे हो गए हैं। फिर ये देखिए धागे को पीछे करेंगे और इस फंदे को हमें सीधा बना लेना है और फिर धागे को आगे करेंगे, यहाँ पे हमें जाली बनानी है और ये सीधा बना लेंगे। क्योंकि देखिए ये जो हम बना रहे हैं ये वाला, ये जो ये देखिए छः फंदे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सातवें पे हमने इसको बंद कर दिया है। तो हमें छः उल्टे उल्टे बनाने हैं, तब सातवें पे हम इसको यहाँ पे फंदे घटा देंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बनाने के बाद हमें इसको घटा देना है। तो हम छः छः बारी हम ये वाला उल्टा उल्टा बना लेंगे यहाँ पे। देखिए उल्टी रो में एक फंदा हम उतार के बाकी सब उल्टा बना लेते हैं। ये देखिए एक तो हमारा बन गया है, अभी पांच और हमें ये उल्टे उल्टे बनाने हैं। ये देखिए एक फंदा तो हम ऐसे ही उतार लेते हैं इसको और धागे को आगे करेंगे और उल्टा उल्टा बना लेते हैं। अब ये देखिए यहाँ तक हमने उल्टा बना लिया। अब ये सीधा है, धागे को पीछे करेंगे और यहाँ सीधा बनाएंगे, फिर धागे को आगे करेंगे, इधर जाली डाल के दो फंदे सीधे बनाते हैं। ये देखिए फिर उल्टी रो तो हमारी पूरी उल्टी ही बनेगी।
इसको उतारना है और बाकी सब उल्टा उल्टा बना लेना है। इसको उतारने का रीज़न क्या है, देखिए ये हमारी चेन बनती है और जो हम यहाँ जोड़ेंगे तो ये चेन हमारी सुंदर सी बन के आएगी, इसलिए हम इसको उतार लेंगे साइडों से एक एक। ये देखिए इधर से भी चेन बन रही है हमारी, इधर से भी। तो फ्रेंड्स देखिए सीधी सिलाई में हमें ये छः बारी बना लेना है। इस बारी मैं दिखा देती हूँ आपको, फिर मैं आपको बना के दिखाऊंगी। एक फंदा हम उतार के फिर हमें उल्टा उल्टा बनाना है। देखिए एक, तीन हो गए, चार, पाँच, छः और ये सात। सात बनाने के बाद देखिए धागे को पीछे करेंगे और ये फंदे सीधे बनेंगे। ये देखिए तीन फंदे सीधे हो गए, ये बढ़ रहे हैं यहाँ से हमारे यहाँ जाली जो जा-, डाल रहे हैं हमारे यहाँ फंदे बढ़ रहे हैं। जब ये सात हो जाएंगे फिर हम इसको घटा देंगे। अभी हमें तीन और बनानी है। ये उल्टी रो हमारी पूरी उल्टी बनेगी। एक फंदे को उतार लेते हैं। बाकी मैं आपको छः ये बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये छः बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बारी मैंने बनाकर इसको अब हम यहाँ पर घटा देंगे। और ये देखिए यहाँ पे हमारे सीधे फंदे कितने बचे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे हमारे सीधे हो गए हैं और दो फंदे ये तो हमारे चल रहे हैं नीचे से ही। तो अब इसको देखिए कैसे घटाते हैं। ये मैंने फंदा ये देखिए उतार के ऐसे उतार लेंगे और ये जो हमारा उल्टा फंदा है इसको उल्टा बना लेंगे, ये देखिए, और इसमें से इसको ऐसे गिरा देंगे। ऐसे ये हम घटा लेते हैं फंदे को। देखिए लास्ट का है, ये भी घटा लेते हैं। अब ये देखिए हमारा यहाँ से घट गया है और ये देखिए डिज़ाइन बनाना बनना स्टार्ट हो गया है ऐसे। और ये अब देखिए इसको हम उल्टा बना लेते हैं।
चार, पाँच, छ, सात। सात उल्टा बनाने के बाद देखिए एक फंदा धागे को पीछे करके ये सीधा बना लेंगे। फिर से धागे को आगे करेंगे, यहाँ पे जाली डलेगी और ये एज it is जैसे हमारा नीचे से शुरू है वैसे ही आगे चलता जाएगा। अब यहाँ से फिर से हमें छः बन छः बारी ऐसे बनाना है, फिर उसके बाद फिर से घटा देना है। ये ऐसे ही रो हमारी चलती रहेगी। और चलिए मैं आपको ये भी दिखा देती हूँ कि यहाँ पे हम button Patti के जैसे हम होल बनाते हैं, कैसे बनाएंगे। ये देखिए जो होल बनाए हुए हैं मैंने, ये कैसे बनाएंगे। तो पहले आपको ये वाली जिसमें हमें button लगाने हैं वो वाली button Patti आपको तैयार कर लेनी है और आपको मेज़रमेंट करके आपको उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे button hole बनाने हैं। ये देखिए, तो ये मैं होल बताना भी आपको दिखा देती हूँ। चलिए पहले ये तीन रो हम बना लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए उल्टी रो तो हमारी पूरी उल्टी बनेगी, एक फंदा उतार के। तो ये देखिए एक तो हमने बना लिया है और इसको मैं एक बारी और आपको बता देती हूँ। ये देखिए पहला वाला हम उतार लेंगे, फिर ये सात हमें उल्टे बनाने हैं। ये देखिए चार हो गए हैं। सीधे वाले को गिन के हमें पूरा सात बनाने हैं। चार दो छः हो गए और ये सात हो गए। अब ये देखिए धागे को पीछे करेंगे, ये वाला फंदा सीधा और ये वाला भी सीधा बना लेंगे। अब यहाँ पे हमें जाले डालेंगे और ये दो फंदे हम लास्ट के सीधे बना लेंगे और उल्टी रो हमारी पूरी उल्टी बनेगी। एक फंदा उतार लेंगे, फिर उल्टा बना लेते हैं पूरा। तो फ्रेंड्स देखिए ये तीन हमने बना ली है। अब इसमें हमें ये जो हमने button Patti का जो होल बनाया है button के लिए वो बनाते हैं। देखिए फर्स्ट फंदा उतार के देखिए एक दो तीन, ये देखिए तीन हमने बना लिए। अब देखिए हम अब धागे को कैसे करेंगे, ये ऐसे हम ये देखिए धागे को ऐसे इसके ऊपर रख लेंगे, चढ़ा लेंगे ताकि यहाँ पर हमारी जाली आ जाएगी और दो फंदे हम यहाँ पे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए, और ये एक फंदा हमारा लास्ट का बचा। धागे को अपनी तरफ करेंगे, पीछे की तरफ करके बाकी डिज़ाइन जैसा हम बना रहे थे वैसा बना लेंगे।
धागे को अपनी तरफ़ करके यहाँ जाली डाल देंगे, सीधा बना देंगे दो लास्ट के। अब ये देखिए पीछे वाली रो में हम क्या करेंगे, एक फंदा तो हमें सीधा उतार लेना है ऐसे ही और बाकी उल्टे बनाने हैं। ये देखिए अब यहाँ पे अब यहाँ पे देखिए हमारी जो हमने यहाँ पे जाली डाली थी, इसको ये जो है फंदा इसको भी उल्टा बना लेंगे। और अब देखिए हमारा यहाँ पे ये देखिए काज बन गया है बटन के लिए। और ऐसे ही आपको काज बना लेना है और ऐसे ये button Patti हमारी बनती चली जाएगी। जब ये पूरी button Patti बन जाएगी तब हम इसे जोड़ लेंगे। और ये बहुत ही सुंदर लगती है कार्डिगन में, बच्चों की फ़्रॉक वगैरह में अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा बताने का तरीका अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब मैं वीडियो डालूँ तो पहली नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले और आप मेरी वीडियो देख सकें। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.